अगर आपको जॉब बिल्कुल भी नहीं मिल पा रही, बिज़नेस आप समझ नहीं पा रहे करें तो कौन सा शुरू करें, या आप बिज़नेस शुरू ही नहीं हो पा रहा है और कहीं से भी आपको कुछ भी रास्ता बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ तक कि बच्चों से रिलेटेड आपको कोई समस्या है, मेमोरी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी कि वो पढ़ाई तो करते हैं लेकिन एग्ज़ाम में जाके, परीक्षा में जाके वो भूल जाते हैं या वो पढ़ाई ही नहीं करते, अगर ऐसी कोई भी समस्या है तो आज जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ ये आप ही के लिए, जो खास तौर पर बुधवार वाले दिन किए जाते हैं। नमस्कार, मैं indu ahuja, crystal ball gazer, pendulum dowser, vastu expert और न्यूमरोलॉजिस्ट। आ रहा है पहला बुधवार जो कि जनवरी 2023 में अभी आएगा और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको ये पहले बुधवार पे ही उपाय करना है, आप कोई भी बुधवार पे इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को जितने बुधवार चाहिए आप रिपीट भी कर सकते हैं। तो आपको उपाय कौन से करने हैं अब मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहला, अगर आपको बिल्कुल भी जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है या आपकी प्रमोशन नहीं हो रही है, बिजनेस आपका नहीं स्टार्ट हो पा रहा है, या बिजनेस तो है लेकिन उसमें कस्टमर्स नहीं आ रहे, इनकम अच्छी आपको नहीं आ रही है, तो इस उपाय को आप ज़रूर से कीजिएगा। ये जो उपाय मैं बता रही हूँ ये बच्चों के लिए भी इनफैक्ट काम करेगा। तो आपको क्या करना है, जो पुदीने के पत्ते होते हैं ना वो थोड़े से आप ले लीजिए, उसको अच्छे से सुखा लीजिए। सुखाने के बाद उसका आप पाउडर कर लेंगे। अगर पूरे आप पत्तों को नहीं सुखा के पाउडर कर पाए और आपको ये उपाय बहुत ही जल्द करना है इसी बुधवार को, तो आप क्या कर सकते हैं, जितनी देर आप इसको सुखा सकते हैं सुखा लीजिए, यानी कि उसको एक प्लेट में रख के आप फ्रिज में उसको रख दीजिएगा, या धूप आती है तो धूप में रख लीजिएगा, फिर वो जितने सूख जाएँ, फिर पाउडर हो तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, एज it is आप इस्तेमाल करेंगे। कितने भी पुदीने के पत्ते आप ले सकते हैं, हार्डली 2 या 3 भी काफ़ी हैं। अब आपको क्या करना है, इसको अपने राइट हैंड में पकड़ना है, यानी कि सीधे हाथ में आपको लेना है, चाहे वो पाउडर फॉर्म में हो चाहे वो पत्ते के रूप में हो, लेकिन थोड़ा सा सूखा हुआ ज़रूर से होना चाहिए वो। अब आपको क्या करना है, जो भी आपकी मनोकामना है वो आपको मनोकामना बोलनी है, आप कैसे भी बोल सकते हैं, या प्रेजेंट टेंस में वो चीज़ पूरी हो चुकी है इस तरीके से भी आप ये बोल सकते हैं। एग्जाम्पल बताती हूँ प्रेजेंट टेंस में कैसे होता है। मुझे जॉब मिल चुकी है, मेरा काम अच्छा चल रहा है। इसको हाथ में लेके आपको ये इच्छाएं बोलनी है और फिर आपको उत्तर दिशा की तरफ चेहरा करके खड़े हो जाना है, चाहे फिर वो छत पे हो, बालकनी में हो, कहीं खुले आसमान में हो, बाहर हो, खिड़की से हो, कहीं से भी आप ये कर सकते हैं। उत्तर की तरफ आपको इसको फूंक मार के उड़ा देना है। अगर आपको डायरेक्शन समझ में नहीं आती है, एक अंदाज़ा मैं आपको बता देती हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि उत्तर दिशा किसको बोलते हैं। एक अंदाज़ा मैं आपको बता देती हूँ, सूरज जहाँ से उगता है ना, अब वहाँ पे चेहरा करके खड़े हो जाइए, ठीक है। तो जो आप चेहरा करेंगे तो आपका जो लेफ्ट साइड है, यानी कि जो उल्टा साइड है, वो होगा नॉर्थ, तो वो डायरेक्शन की तरफ आपको इसको उड़ा देना है। मनोकामना करते हुए कीजिएगा। आप इसको जितने बुधवार चाहे कर सकते हैं, या एक बुधवार भी करेंगे तो काफ़ी है। विश्वास के साथ कीजिएगा, पूरे दिन में कभी भी इस उपाय को आप कर सकते हैं।
अब जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ ये बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं, आपके बच्चे परीक्षा देने जा रहे हैं, या आपका कोई कॉम्पिटिटिव टेस्ट है, या आप अब्रॉड जाना चाह रहे हैं, या पैसे की कोई दिक्कत है, तो ये सभी के लिए ये उपाय जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, इससे भी आप धीरे धीरे परिवर्तन देख पाएंगे। ये जो उपाय आपको करना है ये बुधवार बुधवार ही करना है। आप कितने बुधवार भी कर सकते हैं, केवल एक बुधवार भी आप अगर अपने विश्वास के साथ किया तो परिवर्तन देख पाएंगे। आपको क्या करना है, गाय को हरा चारा खिलाना है। आप चाहे हरा चारा खिलाएं, चाहे पालक खिलाएं, चाहे आप मेथी खिलाएं या धनिया खिलाएं, कोई भी हरी चीज़ आप खिला सकते हैं, या हरी सब्जी अगर होगी ना तो वो भी आप गाय को खिला सकते हैं। बुधवार वाले दिन अगर आप हरे मूंग सफाई कर्मचारी को भी देते हैं तो इससे भी बहुत ज़्यादा शुभ होता है। कच्चे ही मूंग आपको देने होते हैं, पका के नहीं देने। आप कितनी भी क्वांटिटी में अपनी इच्छा अनुसार दे सकते हैं। अगर आप सफाई कर्मचारी को नहीं दे पाते तो आप सेवाकर्मी को भी दे सकते हैं या किसी को भी दे सकते हैं। ऐसा बुधवार बुधवार आप कितनी बार भी कर सकते हैं। आप चाहें तो महीने में एक बुधवार भी इस उपाय को कर सकते हैं। ये बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। जो भी मैं आज आपको उपाय बता रही हूँ ना, इसको मनोकामना करते हुए कीजिएगा। एक और चीज़, जो भी आप उपाय करते हैं उसके साथ साथ आपको हार्डवर्क करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, कार्य नहीं करेंगे, सिर्फ उपाय करते रहेंगे तो कैसे उसका फ़र्क आपको दिखाई देगा? बिल्कुल भी फ़र्क नहीं दिखाई देगा। आज के दिन अगर आप हरे कपड़े पहनते हैं तो बहुत ही ज़्यादा शुभ है। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो हरे रंग का कपड़ा अपनी जेब में ज़रूर से रखिएगा, लेकिन सुबह बुधवार वाले दिन आप वो हरे रंग के कपड़े को ज़रूर से देख लीजिएगा। आपको उस कपड़े को अपने हाथों में रख के इस तरीके से देखना है और ऐसा सोचना है, ये जो हरा रंग है ये मेरे अंदर पूरी तरह से समा चुका है। अब ऐसा अगर आप करते हैं तो इससे आप देखेंगे कि आपका कम्युनिकेशन पावर भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो रहा है। अगर आपको बात करने में बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है, आप डरते हैं, आपको मेमोरी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ये जो ग्रीन वाला रेमेडी मैंने आपको बताया ना, ये सुपरबली काम करेगा। और ये वाला जो उपाय है केवल आपको बुधवार वाले दिन ही नहीं, आप किसी भी दिन भी कर सकते हैं। इनफैक्ट इस उपाय को आप रोज़ भी कर सकते हैं, कंटिन्यू 21 डेज तक, वो आपकी चॉइस पे डिपेंड करेगा। जो भी आज मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ, ज़रूरी नहीं कि वो सारे उपाय करने हैं। आप कोई भी एक बुधवार को एक उपाय कर सकते हैं, दूसरा आप दूसरे बुधवार को भी कर सकते हैं, as per your choice. So don't worry कि आपको सारे उपाय करने हैं, अपने कंफर्टेबल लेवल के हिसाब से आप कीजिएगा। अब जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ, ये कोई भी मनोकामना पूर्ति के लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को मैंने पहले भी बताया, दोबारा मैं बता रही हूँ, इस उपाय को आप बुधवार वाले दिन भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, कोई भी दो घास की जो स्टिक्स होती है ना, दो घास, उसको आपस में आपको गांठ बांध देनी है, एक या दो गांठ आपको बांध देनी है। देखिए कई बार गमले में छोटी-छोटी घास उगाती है, तो जो पास-पास में दो घास है ना, उसकी मनोकामना करते हुए आप गांठ बांध दीजिए। या तो ऐसा कर सकते हैं, या घर के बाहर जाके कोई भी दो घास की जो स्टिक होती है आपस में उनको गांठ बांध दीजिए। आपको उनको मिट्टी से निकालना नहीं है और बाद में आपको दोबारा वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं, उस गांठ को खोलने की ज़रूरत नहीं है। बस एक मनोकामना के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। कोई भी जो आपकी मनोकामना है वो सोचते हुए इसको गांठ बांध दीजिए और केवल आप घर पे आ जाइए। अगर आपको मान लो दूसरे कामना के लिए करना है तो आप कभी भी दूसरे बुधवार को इस उपाय को कर सकते हैं।
अगर आप इन उपायों को विश्वास के साथ करेंगे ना तो ज़रूर आपके जीवन में परिवर्तन आएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपकी वीडियो शेयर करने से बहुत लोगों की तकलीफ दूर हो पाएगी। चैनल पर नए आए हैं, इस तरह के और वीडियोज़ देखना चाहते हैं, मंत्र भी देखना चाहते हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं। नीचे जो रेड कलर का बटन है ना, वहाँ पे आपको क्लिक करना होता है। आप मुझे Facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। हम मिलेंगे अगले एपिसोड में अगली नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा। ईश्वर करे कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। I wish you all the best. नमस्कार।